तो जी हाँ फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है आप सभी को मेरी इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग जिस वेरिएंट का रिव्यू करने वाले हैं वो है Kia Seltos HTX, जो कि वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है। औरा ब्लैक कलर में ये है। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों बिना कुछ देर किए वीडियो करते हैं start. Kia Seltos HTX जो अपना वेरिएंट में सबसे टॉप रहा है, तो इस वीडियो में सारा चीज़ आपको बताऊंगा, तो वीडियो एंड तक देखते रहिए। तो जो पहला चीज़ है वहाँ से हम लोग करते हैं स्टार्ट। तो पहले से हम लोग फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रंट में कुछ फ्रंट ग्रिल से हम लोग स्टार्ट करते हैं, टाइगर नोज ग्रिल, जो कि आपका कुर्निंग पैटर्न में मिलता है। ये किया इसको कुर्निंग पैटर्न कहता है। स्वाइपिंग एलईडी डीआरएल आपको देखने को मिल जाएगी। तो स्वाइपिंग एलईडी बार पहला इस सेगमेंट का चीज़ है जो किया ने यूनिक सा लाया था। लोगो तो अभी यूनिक सा है, तो लोगो किया का ब्लैक कलर के ऊपर बहुत अच्छा लगता है, चमचमाती हुई लोगो शाइनिंग को और बढ़ा देता है किया का ब्लैक कलर का सेल्टोस में। तो ये जो कलर है वो ब्लैक में है, औरा ब्लैक। यहाँ पर अगर हम लोग पहले चीज़ देखें तो प्रोजेक्टर हेडलैम्प आपको देखने को मिल जाएगी। इंडिकेटर नीचे आपका डीआरएल के साथ आता है। तो एलईडी सारा चीज़ इसमें एलईडी का फंक्शन दिया गया है। जो मुझे पर्सनली बहुत प्यारा लगता है वो है इसका आइस क्यूब फॉग लैम्प। तो आइस क्यूब फॉग लैम्प वाकई में एक प्यारा और यूनिक सा लुक देता है, जहाँ जब जैसे आपको लगता है कि कोई बर्फ़ का टुकड़ा इसमें डाला गया हो। इसका रोशनी भी बहुत तेज़ है। अगर आप नाइट में चलते हैं तो आपको हेडलैम्प जलाने का कोई ज़रूरत नहीं है, इसका जो फॉग लैम्प है वही काफ़ी है। तो किया का सेंटर लोगो आपको देखने को मिल जाती है व्हील पे, जो कि एक पर्सनली मुझे बहुत अच्छा लगता है। अब नया वाला लोगो सबको पसंद नहीं आ रहा है, लेकिन क्या करें दोस्तों, चेंजेस ही सारा चीज़ है। तो यहाँ पर आपको गुडईयर देखने को मिल जाएगी टायर में, और टायर प्रोफाइल का बात करें तो इसमें दो सौ पंद्रह साठ आर सत्रह का टायर आपको देखने को मिल जाएगी। सत्रह इंच के एलॉय व्हील के साथ इसका ग्राउंड क्लियरेंस और भी इंक्रीज़ हो जाता है। सस्पेंशन का बात करें दोस्तों तो आपको थोड़ा सा मे बी स्टीप लग सकता है इसमें, तो सस्पेंशन का रिव्यू हम लोग कभी नहीं करेंगे। तो इस पर आप देख सकते हैं किया का जो सेंटर लोगो है वो मुझे पर्सनल बहुत प्यारा लगता है। आप भी अगर सेंटर कैप में रिप्लेस करना चाहते हैं लोगो तो इजीली आप रिप्लेस उसको करा सकते हैं, लेकिन जो हुड और डिक्की वाला लोगो है उसके लिए मैं अभी नहीं कुछ बताऊंगा, क्योंकि मुझे भी इसका ज़्यादा जानकारी नहीं है। तो यहाँ पर आपको क्रोम हैंडल मिल जाती है डोर पे, जो अच्छा लगता है, और पर्सनली मुझे भी ऑटो फोल्डिंग ओआरवीएम के साथ ही आता है। तो अगर आप कंजस्टेड एरिया में चलते हैं तो ओआरवीएम को आप अपने हिसाब से क्लोज़ भी कर सकते हैं।
ये आपका किया का एच टी एक्स वाला वेरिएंट है 1.5 इंजन के साथ। यहाँ पर आपको फोर डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाएगी। एक पीछे में तो मैंने आपको दिखाई दिया, अब सामने चल के मैं दिखा देता हूँ कि इसमें फोर डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाएगी पेट्रोल वाला वेरिएंट में। ये पेट्रोल वाला वेरिएंट में क्या है कि दोस्तों पिकअप बहुत ज़्यादा है तो ब्रेकिंग आपको बहुत सोफिस्टिकेटेड होना चाहिए, तभी आपका ये क्लियर और आपका जो ब्रेकिंग पावर है उसको इन्हेंस करेगा। सेफ्टी फीचर इसमें ब्रेक असिस्ट वगैरह सारा चीज़ आता है। रियर प्रोफाइल का बात करें दोस्तों तो रियर में कुछ इस तरह का लोगो क्रोम फिनिश के साथ आता है, जो कि एक यूनिक सा लुक देता है इस कार को। तो अभी हम लोग पीछे से बात करते हैं दोस्तों तो पीछे में आपको हार्ट शेप डीआरएल के साथ टेल लैम्प देखने को मिल जाएगी, जहां पर सब की चीज़ के लिए सेपरेट किया गया है। Tail lamp, brake light, hazard के लिए भी सेपरेट किया गया है। रिफ्लेक्टर आपको देखने को मिलेगी, सेल्टोस लोगो वही पुराना वाला, डुअल टाइप मफलर डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाएगी, जहां पर सिल्वर फिनिश में आपको रियर में स्किड प्लेट देखने को मिल जाएगी। एक सौ वन एट्टी फाइव एम एम का आपको ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाएगी इस कार में, जो कि अपना सेगमेंट में बहुत ही ज़्यादा है। तो अगर आप एक एसयूवी लेना चाहते हैं जिसका ग्राउंड क्लियरेंस अच्छा हो तो आप सेल्टोस को चूज़ कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने बता रहा था कि क्रोम फिनिश के ऊपर किया का जो लोगो है बहुत शाइनी और गजब लग रहा है। तो ये आप देख सकते हैं किया का जो लोगो है वो बहुत ही यूनिक लग रहा है और मुझे पर्सनल बहुत नज़दीक से मैं इसको देखा हूँ, मुझे तो बहुत प्यारा लगा इस लोगो। रियर वाइपर डिफोगर इसमें मिल जाता है आपको स्टैंडर्ड, तो ये एक अच्छा चीज़ है जहाँ पर ये वैल्यू फॉर मनी कहलाता है। तो रियर में आपको शार्क फिन एंटीना और रूफ रेल्स आपको देखने को मिल जाएगी। रियर में बात करें दोस्तों, पार्सल ट्रे के साथ आपको बूट्स में वही सेम चेंजेस है, कोई छेड़खानी नहीं किया गया है। तो spare wheel jack handle tool kit के साथ ही आता है। इसका बूट स्पेस बहुत ज़्यादा है, आप बहुत कुछ स्टोरेज इसमें लेके जा सकते हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये क्रोम फिनिश देख रहे हैं, विंडो क्रोम बीडिंग, ये बहुत ही प्यारा लगता है। हालांकि आफ्टर मार्केट वाला बहुत कोई लगवाते हैं, लेकिन उससे अच्छा है कंपनी फिटेड। तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो डोर हैंडल पे क्रोम फिनिश के साथ रिक्वेस्ट स्विच मिल जाता है, तो इससे आप लॉक अनलॉक बहुत कर सकते हैं। तभी हम लोग अंदर चलते हैं और इंटीरियर में आपको बताना चाहते हैं क्या-क्या मिलेगा। तो पहला चीज़ जो देखने को मिलेगी वो है किया का लोगो, जो स्टीयरिंग व्हील पे आपका ऑलरेडी इल्यूमिनेटेड किया हुआ है। डी कट स्टीयरिंग व्हील आपको देखने को मिल जाएगी सेल्टोस बैजिंग के साथ। तो एच टी एक्स वाला वेरिएंट में सेल्टोस का एम्बोजिंग किया हुआ रहता है स्टीयरिंग व्हील पे। तो यहाँ पर आपको पियानो ब्लैक फिनिश में आपका डोर पे फिनिशिंग मिल जाता है। ये जो आप ब्लैक कलर का देख रही हैं पियानो ब्लैक फिनिश में है। पावर विंडो का कंट्रोल, ऑटो फोल्डिंग, आईआरवीएम का कंट्रोल्स राइट साइड में मिल जाता है। एक नेगेटिव पॉइंट जो है इसमें इल्यूमिनेशन चारों स्विच में है, लेकिन बाकी कोई स्विच में नहीं है इल्यूमिनेशन। तो नाइट में आपको विंडो अप डाउन करने के लिए थोड़ा दिक्कत हो सकता है। हालांकि ये टॉप मॉडल कार से थोड़ा सा नीचे है, तो इसमें ऑटो इल्यूमिनेशन हर स्विच में देना चाहिए था।
हालांकि कोई भी वेरिएंट में हर स्विच में नहीं मिलता है। तो इसमें एक चीज़ आपको देखने को मिल जाएगी अच्छा कि साउंड मोड लैंप आपको इसमें दिया गया है यूबो फंक्शन के साथ। तो यूबो फंक्शन में आप बहुत कुछ उपयोग कर सकते हैं। तो यूबो फंक्शन के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो उसके लिए भी मैं वीडियो बना चुका हूँ, उस वीडियो को भी आप देख सकते हैं, मेरे चैनल पर रखा हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ten point two five touch screen के साथ ये आता है और इसका जो इल्यूमिनेशन है डिस्प्ले का वो भी आप ऑटो ऑटोमेटिक कर सकते हैं। इसका भी फंक्शन किया ने दे के रखा है कि नाइट में आपका ऑटो इल्यूमिनेशन काम करेगा। यूबो यूबो से आपका सनरूफ भी ऑपरेट होता है, तो हेलो किया ओपन सनरूफ कहने से आपका ये सनरूफ ओपन हो जाता है। हालांकि ये कार अभी सेल नहीं हुई तो यूबो एक्टिवेट नहीं हुआ, इसी के लिए मैं आपको दिखा नहीं सकता कि आपका ये हेलो किया काम कर रहा है कि नहीं। तो मैनुअली मैंने आपको एक बार दिखा दिया, जस्ट ओवरव्यू। तो यहाँ पर क्लाइमेट कंट्रोल आपको ऑटो मिल जाता है, जहाँ पर ये एसी का स्विच है, ये ब्लोअर ऑन ऑफ करने के लिए, और ये आपका रिसर्कुलेशन मोड, ये आपका मोड चेंज रियर और फ्रंट के लिए डिफोगर, और ये ऑटो एसी। तो इस पर एक छोटा सा एलईडी दिया गया है ताकि आप देख सकते हैं। और ये रियर व्यू के लिए, और इसका जो स्टीयरिंग व्हील सॉरी ट्रांसमिशन का जो मोड है वो बहुत ही अच्छा है। और इसके ऊपर जो स्टिकरिंग किया गया है वन से लेकर सिक्स तक, ये मुझे पर्सनल अच्छा लगता है। तो ये ग्रिपिंग में बहुत ज़्यादा स्पोर्ट्स फील कराता है अपने आप को। अगर रिवर्स में आप पुल करते हैं उस गियर को तो आपको अच्छा लगता है। ट्वेल्व वोल्ट का चार्जर सॉकेट मिल जाएगा। बूट स्टोरेज का बात करें तो बहुत ही छोटा सा एक स्टोरेज ग्लोब बॉक्स में आपको मिल जाएगी, जहां पर आप कुछ ज़रूरतमंद का सामान रख सकते हैं। फर्स्ट एड किट वगैरह, मेडिसिन वगैरह, यही सब रख सकते हैं हम। तो यहाँ पर नॉर्मल आपका जो वेंट है वो अप डाउन मिल जाएगा, सिल्वर फिनिश के साथ ही आता है। तो यहाँ पर आपको हनीकम पैटर्न में आपको सीट कवर देखने को मिल जाएगी। तो ये वाला क्या है कि बहुत ज़्यादा गंदा होता है, इसी के लिए इसको किया को चेंज करना चाहिए था। हालांकि तीन सीट कवर का वेरिएंट किया ने लॉन्च किया है अभी, तो उसके बारे में भी वीडियो में आते रहेगी। अगर जी टी एक्स प्लस वाला वेरिएंट हम लोग रिव्यू करते हैं तो उस चीज़ का भी वीडियो मैं जिक्र कर दूंगा कि सीट कवर आपको कौन सा चीज़ मिलने मिलता है उस जी टी एक्स प्लस वाला वेरिएंट में। तो यहाँ पर जो सीट हाइट है, ये हेडरेस्ट है सीट हाइट का, हेडरेस्ट को आप सीट हाइट एडजस्ट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंगली। और इसका जो सीट है वो forty sixty split screen split में है, तो इसको आप इंक्लाइन और रिक्लाइन थोड़ा सा कर सकते हैं। तो ये एक अच्छा सा चीज़ है जहाँ जो सोनेट में मुझे पर्सनली कमी लगता है। और यहाँ पर आपको रियर कर्टन देखने को मिल जाएगी, जो कि आपका ठंडा होने में कार को बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो ये कुछ पीछे का था। और यहाँ पर आपको एक सेल्टोस का स्किड प्लेट देखने को मिल जाएगी इन बिल्ट। किया का हर कार में आपको देखने को मिलेगी इसको, एच टी ई से लेके जी टी एक्स प्लस में सारा चीज़ में ही आपको ये स्किड प्लेट देखने को मिल जाएगी।
तो ये अगर इल्यूमिनेटेड होता तो और अच्छा लगता। हालांकि ये ब्लैक स्टिकरिंग किया गया है, आप इसको मतलब निकाल सकते हैं, तो इसका मैं गलत शब्द नहीं प्रयोग करूंगा। तो सीट हाइट एडजस्टर और आपका इंक्लाइन रिक्लाइन के लिए भी इस सीट को दिया गया है। हाँ, और एक चीज़ जो मैं आपको बता रहा था, नया चीज़ जो है ट्रैक्शन कंट्रोल। ट्रैक्शन कंट्रोल इसमें ऐड किया गया अलग से बटन। तो इसमें क्या होगा, आपको ब्रेकिंग को और इन्हेंस करेगा। फोर व्हील डिस्क ब्रेक देने के बाद भी अगर आप ट्रैक्शन लेते हैं तो आपका डिस्क ब्रेक जो है बहुत ही प्रॉपरली काम करेगा। एबीएस का फंक्शन बहुत अच्छा काम करेगा इसमें। इसमें नेगेटिव पॉइंट वाली बात कोई नहीं है। तो इसका जो और एक चीज़ है कि I R B M, I R B M आपका ऑटो होता है तो बहुत मज़ा आता है। तो इस पर I R B M भी ऑटो दिया गया है। ऑटो के साथ आपको यूवो, road side assistant, panic mode, panic situation, ये सारा चीज़ देखने को मिलेगी। अगर इसके बारे में भी मैं एक सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ, अगर आप जानना चाहते हैं बटन्स के बारे में तो उसके लिए उस वीडियो को आप देख सकते हैं। तो ये टिल्ट टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग के साथ है, जो ड्राइवर को असिस्ट करता है अपना हाइटली स्टीयरिंग को एडजस्ट करने के लिए। तो ये एक अच्छा चीज़ है। हालांकि सोनेट में ये चीज़ का नेगेटिव बात ज़रूर है कि टिल्ट टेलीस्कोपिक देना चाहिए था, क्योंकि जिस प्राइस सेगमेंट में आ रहा है दूसरे कार वाले वेरिएंट उस चीज़ में टिल्ट टेलीस्कोपिक देते हैं। तो दोस्तों यही था आज का कुछ छोटा सा एक ओवरव्यू जिस पे मैं सारा चीज़ बताने का कोशिश किया था। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो कर दीजिए लाइक, और चैनल पे अगर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले एक इंटरेस्टिंग सा वीडियो लेकर के। और अगर आप इस वेरिएंट के रिगार्डिंग और भी कुछ जानना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम में भी डीएम कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अब बाकी आप कमेंट भी कर सकते हैं आपको ये पर्सनल कैसा लगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको बहुत बहुत पसंद आया है। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।